हाय फ्रेंड्स, नमस्कार, स्वागत इस नई वीडियो में। इस वीडियो में बात करने वाले हैं बिहार फरवरी मंथ 2021 की जो तीन बड़ी वैकेंसी के बारे में। किस प्रकार से आपको फॉर्म को फिलअप करना है, इसका आवेदन की प्रक्रिया भी शुरू हो चुकी है। अगर आप बारहवीं पास है तो भी आपके लिए यहाँ पे वैकेंसी है लोअर डिवीजन क्लर्क के लिए, और साथ ही साथ जो ग्रेजुएशन किया है उसके लिए यहाँ पे वैकेंसी निकाली गई है। तो किस प्रकार से फॉर्म को फिलअप करना है, पूरी प्रक्रिया क्या रहेगी, किस किस डिपार्टमेंट में वैकेंसी निकाली गई है, ये सारी इन्फॉर्मेशन मैं आपको इस वीडियो में शेयर करने वाला हूं। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करते हैं। उससे पहले आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है, अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस तरह के लाल वाले बटन दबा के चैनल सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन को दबा लें ताकि मैं जैसे वीडियो लाऊं सबसे पहले आप तक पहुंचती रहे।
तो फ्रेंड्स, आप अपने मोबाइल में जो है गूगल ओपन करेंगे और गूगल में आपको जाके सर्च करना है डीएस हेल्पिंग। सिंपली आपको जो है सर्च करना है डीएस हेल्पिंग। जैसे आप सर्च करेंगे इस प्रकार की वेबसाइट खुलेगी, DS helping forever dot com. ये जो है इस यूट्यूब चैनल का जो ऑफिशियली वेबसाइट है, आपको इसको ओपन कर लेना है। जैसे आप यहाँ पे ओपन करेंगे कुछ इस प्रकार से जो इसका इंटरफेस दिखाई देगा। आपको थोड़ा सा नीचे आना है। यहाँ पे देखिए लाइव अपडेट में भी बहुत सारे सेक्शन बने हुए हैं। यहाँ पे वैकेंसी अपडेट हो रही है, उसके बाद से आर्मी रैली की वैकेंसी है, उसके बाद से काफ़ी सारे अपडेट मैं यहाँ पे इस पर कर रहा हूँ। आपको सबसे पहले यहाँ पे सरकारी जॉब्स वाले सेक्शन एक दिखाई देगा। यहाँ पे देखिए जो है तीन वैकेंसी है जो कि बिहार में है और काफ़ी अच्छी वैकेंसी है। अगर आप आवेदन करना चाहते हैं, एलिजिबिलिटी रखते हैं तो आवेदन कर सकते हैं। तीन अलग अलग डिपार्टमेंट की बहाली यहाँ पे निकाली गई है। सबसे पहला जो है RPCAU LDC and other post online form, मतलब जो है राजेंद्र प्रसाद कॉलेज जो है यूनिवर्सिटी, वहाँ पे वैकेंसी निकाली गई लोअर डिवीजन क्लर्क के लिए। सबसे पहले मैं इसे ओपन कर लेता हूँ। उसके बाद से अगला जो है मैं आपको डिस्कस करके दिखाऊंगा। सबसे पहले हम बात करेंगे यहाँ पे राजेंद्र प्रसाद का जो कॉलेज यूनिवर्सिटी है वहाँ पे वैकेंसी निकाली गई है। तो राजेंद्र प्रसाद जो सेंट्रल एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी है वहाँ पे वैकेंसी निकाली गई है। इसमें जो है फोर्टी फाइव पैंतालीस जो है lower division clerk, junior accounts clerk and field man की जो है तीन मतलब पोस्ट के लिए वैकेंसी निकाली गई है। इसका जो आप ऑनलाइन आवेदन करेंगे चार तारीख से जो आवेदन की प्रक्रिया शुरू है और लास्ट डेट जो है चौबीस फरवरी रखा गया है। तो ये वैकेंसी यहाँ पे देख सकते हैं बारहवीं पास रखा गया है। यहाँ पे एप्लीकेशन फी देखिए जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस के लिए पाँच सौ रुपये है, एस सी एस टी और फिजिकली हैंडीकैप्ड और साथ ही साथ जो वुमेन है, गर्ल्स हैं, उनको यहाँ पे एक भी रुपये एप्लीकेशन फ़ी नहीं देना होगा। जिनको एप्लीकेशन फ़ी देना है वो ऑनलाइन पे करेंगे। और यहाँ पे देखिए एज जो बताया गया है चौबीस फरवरी 2021 से कैलकुलेट होगा। मैक्सिमम एज आपको जो है तीस वर्ष रखा गया है और यहाँ पे मिनिमम जो है अठारह वर्ष रखा गया है। अब यहाँ बात आती है फ्रेंड्स क्वालिफिकेशन की। तो क्वालिफिकेशन यहाँ पे देख सकते हैं, बताया जा रहा है कि जूनियर अकाउंट्स क्लर्क के लिए दसवीं बारहवीं पास होनी चाहिए, मतलब टेन प्लस टू बारहवीं पास होनी चाहिए, या इसके इक्विवेलेंट में अगर आपने डिप्लोमा भी कर रखा है तो भी आप इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। और साथ ही साथ आपको जो है नॉलेज ऑफ कंप्यूटर एप्लीकेशन का ज्ञान होना चाहिए, मतलब आपके पास D C A, A D C A का जो है यहाँ पे ज्ञान होना चाहिए। उसके बाद से देखिए यहाँ पे लोअर डिवीजन क्लर्क जो एलडीसी पद है इसमें भी आपको देख सकते हैं टेन प्लस टू पास मांगा गया है, या इसके इक्विवेलेंट में अगर आपने डिप्लोमा कर रखा है तो भी आप इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। साथ ही साथ आपको जो है हिंदी या इंग्लिश दोनों में से कोई भी आपको टाइपिंग स्पीड होना चाहिए और नॉलेज ऑफ कंप्यूटर आपको होना चाहिए, तो आप यहाँ पे एलिजिबल आवेदन कर सकते हैं। उसके बाद से फील्डमैन है, टेन प्लस टू इक्विवेलेंट पास होनी चाहिए, ये सेम है, और मैथमेटिक्स या स्टैटिक्स या इकोनॉमिक्स से जो है पास होनी चाहिए। तो जो बारहवीं पास है मैथमेटिक्स से या स्टैटिक्स से या इकोनॉमिक्स से, तो वो लोग जो है फील्डमैन के लिए आवेदन कर सकता है। इसमें जो है बारहवीं पास मांगी गई है। अब देखिए यहाँ पे अलग अलग कैटेगरी वाइज जो यहाँ पे पोस्ट रखा गया है। तो अगर हम बात करें ओबीसी के जो है चार पद है जूनियर अकाउंट्स के, जनरल के लिए पाँच है, ईडब्ल्यूएस के लिए दो है, एससी के लिए दो है। लोअर डिवीजन क्लर्क की बात करें तो आठ पद है ओबीसी का, जनरल के लिए चौदह है, ईडब्ल्यूएस के लिए चार है, एससी के लिए पाँच है। फील्डमैन का यहाँ पे मात्र दो पद है, जनरल के लिए एक और एससी के लिए एक। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं फुल नोटिफिकेशन यहाँ से आपको मिल जाएगा। आप जो है अपना बहुमूल्य एक बार यहाँ पे रेटिंग जरूर दीजिएगा ताकि हमें मोटिवेट मिले और इसी प्रकार की वैकेंसी पब्लिश करने के लिए। अब यहाँ से आपको आवेदन करने का लिंक मिल जाएगा, अप्लाई ऑनलाइन का यहाँ पे क्लिक करके आप जो है यहाँ पे आवेदन कर सकते हैं। देखिए ये अप्लाई लिंक है जो कि ऑफिशियली वेबसाइट, और यहाँ पे देखिए ऑफिशियली नोटिफिकेशन, ऑफिशियली वेबसाइट, तीनों का लिंक यहाँ पे आपको मिल जाता है। आप यहाँ से जो आवेदन कर पाएंगे। यहाँ पे नोटिफिकेशन डाउनलोड करेंगे तो आपको सिंपल यहाँ पे नोटिफिकेशन भी पूरा डाउनलोड हो जाएगा। आप यहाँ पे देख सकते हैं ये फुल नोटिफिकेशन है। ये जो है पूसा समस्तीपुर बिहार में जो है सेंट्रल यूनिवर्सिटी है, Bihar doctor Rajendra Prasad agriculture university Bihar की, जो कि ये जो है केंद्र सरकार के देखरेख में इसको चलाई जाती है। तो यहाँ से आप आवेदन करेंगे। सबसे पहले यहाँ पे पोस्ट का नाम चूज करेंगे, यहाँ पे अपना यूजर नेम, फुल नेम और यहाँ पे पासवर्ड, ये सारी चीज़ के साथ आप जो है सबसे पहले अपना अकाउंट बनाएंगे, रजिस्ट्रेशन करेंगे। रजिस्ट्रेशन करने के बाद से आपको यहाँ पे लॉगिन का ऑप्शन दिखेगा। अगर आपने ऑलरेडी अकाउंट बना दिया तो I have account already login, तो यहाँ पे अपना यूजर नेम पासवर्ड डाल के लॉगिन करेंगे और सिंपली जो आप यहाँ पे आवेदन करेंगे। अब यहाँ फ्रेंड्स आपको जो है क्या क्या अपलोड करनी है इसकी जानकारी यहाँ बताई जा रही है। अगर आप बताइएगा तो हम एक कंप्लीट वीडियो लेकर आएंगे किस प्रकार से आपको फॉर्म को फिलअप करना है स्टेप बाय स्टेप, मैं जो यहीं तक आपको बताने वाला हूँ। चलिए अगली बात करते हैं अगली वैकेंसी के बारे में। तो अगली वैकेंसी जो आ रही है फ्रेंड्स यहाँ पे स्वास्थ्य केंद्र से आ रही है, जो कि यहाँ पे देख सकते हैं लैब टेक्नीशियन की वैकेंसी है। आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने जो है इस प्रकार से एक और पोस्ट ओपन होगा। ये जो है फ्रेंड्स लैब टेक्नीशियन की है, यानी बिहार जो Health Department है वहाँ पे जो है स्वास्थ्य विभाग में जो बहाली निकाली गई है। पोस्ट का नाम है लैब टेक्नीशियन। आप जो Online form को फिलअप करेंगे। ये जो फ्रेंड्स आठ फरवरी से जो है आवेदन की प्रक्रिया शुरू होगी और इसका लास्ट डेट जो है एक मार्च दो हज़ार इक्कीस को रखा जाएगा। और यहाँ पे देखिए मिनिमम एज 18 वर्ष और मैक्सिमम 42 वर्ष रखा गया है। यहाँ पे एप्लीकेशन फी नहीं लगेगा एक भी रुपए। यहाँ पे जो है अभी फुल नोटिफिकेशन आएगा, मे भी कहीं लग सकता है, लेकिन फिलहाल जो अभी नोटिफिकेशन में ऐसा नहीं जिक्र किया गया है। अब मैं एक और वीडियो लेकर आऊंगा जैसे इसका आवेदन की प्रक्रिया शुरू होगी। इसमें जो क्वालिफिकेशन क्या मांगा है फ्रेंड्स, देखिए टेन प्लस टू अगर आपने बायोलॉजी से कर रखा है, मतलब बारहवीं क्लास अगर आपने बायोलॉजी कर रखा है और साथ ही साथ डिप्लोमा कर रखा है मेडिकल लैबोरेटरी टेक्नीशियन डीएमएलटी में, तो आप जो है इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं, आप एलिजिबल आवेदन कर सकते हैं। या आपने बारहवीं के साथ साथ जो है bachelor in medical laboratory technician यानी बीएमएलटी कर रखा है, या अगर आप डिप्लोमा किए हैं डीएमएलटी जिसको बोलते हैं diploma in medical laboratory technician या बीएमएलटी, तो दोनों केस में जो है आप यहाँ पे एलिजिबल आवेदन कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए आपको जो है अलग अलग कैटेगरी वाइज जो है पोस्ट को बताया गया है, आप यहाँ पे सिंपली चेक कर सकते हैं। मेल हो या फीमेल दोनों लोग यहाँ पे आवेदन कर सकता है। यहाँ पे सबसे पहले आपका रिटन एग्जाम होगा, मेरिट लिस्ट बनेगी, डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन होगा, उसके बाद आपका सिलेक्शन हो जाएगा। यहाँ पे सैलरी जो है काफ़ी कम रखा गया है, बारह हज़ार रुपये पर मंथ रखा गया है। और यहाँ पे जॉब का लोकेशन होगा बिहार होगा। और यहाँ पे क्या क्या आपको फॉर्म फिलअप करते वक्त लगेंगे ये आप यहाँ बताया गया है। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड्स ये जो है बताया। अब जिससे आप यहाँ पे जो है नोटिफिकेशन पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने क्या होगा, यहाँ पे जो है नोटिफिकेशन डाउनलोड हो जाएगा। अभी जो ये शॉर्ट नोटिफिकेशन है यहाँ पे जो है बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी है। जो लोग लैब टेक्नीशियन जानते हैं, जिनको डीएमएलटी, जो लोग डीएमएलटी किए हुए हैं वो यहाँ पे आवेदन करेंगे। तो इस तरह यहाँ पे जो है क्वालिफिकेशन के साथ साथ जो है यहाँ पे शॉर्ट नोटिफिकेशन बताई गई है। तो ये यहाँ पे अगली वैकेंसी निकाली गई है। अब यहाँ पे देखिए आठ तारीख को जो है मैं एक अलग से वीडियो लेकर आऊँगा किस प्रकार से आपको फॉर्म को फिलअप करनी है और यहाँ पे किस प्रकार से आपको आवेदन करना है। चलिए अगली वैकेंसी जो निकाली गई फ्रेंड्स BPSC की है, Bihar public service commission. Bihar public service commission देखिए यहाँ पे मैंने पोस्ट लिख रखा है, इसको मैं ओपन करता हूँ। इसमें जो है ऑफिसर के लिए मतलब आर्ट्स ऑफिसर और कल्चर ऑफिसर दो यहाँ पे पोस्ट है, दोनों के लिए यहाँ पे आवेदन की प्रक्रिया शुरू है। यहाँ पे देख सकते हैं अड़तीस पद है, बहुत ही अच्छी वैकेंसी होती है फ्रेंड्स यहाँ पे बिहार पब्लिक सर्विस कमीशन की। District arts and culture officer की बहाली है। यहाँ पे ऑनलाइन मोड में आप अप्लाई करेंगे। तीन फरवरी से जो आवेदन शुरू है और लास्ट डेट जो है दो मार्च तक यहाँ पे फॉर्म फिलअप किया जाएगा। और यहाँ पे आप देख सकते हैं काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन बताइए, आप यहाँ पे पढ़ लीजिएगा। अब यहाँ पे जो है थोड़ा सा नीचे आएंगे तो क्वालिफिकेशन पता चलेगा। अप्लीकेशन फी देखिए जनरल और B C E W S के लिए छः सौ रुपये होता है, एस सी एस टी के लिए डेढ़ सौ रुपये, और बिहार की कोई फीमेल डोमिसाइल है तो उनको यहाँ पे डेढ़ सौ रुपये अप्लीकेशन फ़ी देना होगा। आप ऑनलाइन जब फॉर्म फिलअप करेंगे तो उस समय जो आप यहाँ पे पेमेंट कर देंगे ईजिली हो जाता है। अब यहाँ पे एज जो रखा गया फ्रेंड्स देख सकते हैं, मेल कैंडिडेट्स का इक्कीस से सैंतीस वर्ष और फीमेल कैंडिडेट्स का इक्कीस से चालीस वर्ष एज रखा गया है। अब देखिए यहाँ पे पोस्ट जो है कैटेगरी वाइज बताया गया है, आप यहाँ पे एक बार पढ़ लीजिएगा। अब यहाँ फ्रेंड्स जो है तीन स्टेप में आपका सिलेक्शन लिया जाता है। पहला आपको प्री एग्जाम होता है, उसके बाद से मेंस एग्जाम होता है, उसके बाद से आपका इंटरव्यू लिया जाता है। तो ये जो है यहाँ पे सिलेक्शन प्रोसेस है, उसके बाद से लास्ट में डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन होगा। अब यहाँ पे जॉब लोकेशन भी बिहार रहने वाला है, कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स आपको लगेगा यहाँ पे बताया गया है। उसके बाद से यहाँ से जो आप अप्लाई करेंगे, अप्लाई का लिंक यहाँ पे मिल जाएगा। अगर आपने ऑलरेडी अप्लाई कर दिया, देखिए यहाँ पे अप्लाई पे मैंने क्लिक किया, इस प्रकार से जो है खुल के आ जाएगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं friends district art and culture officer का यहाँ पे जो है एग्जाम नेम आ रहा है, यहाँ पे एडवर्टाइजमेंट नंबर आ रहा है, और यहाँ पे आपको अपना नाम, middle name, last name, husband name, mother name, Date of birth, marital status, जो सिंपल चीज़ें है वहाँ पे पूछी जाएगी, आपको सिंपली यहाँ पे फिलअप करनी है। ये जो है स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस आप एक बार समझ लीजिएगा, अपने साइबर कैफे में जाके या वहाँ से भरवा सकते हैं। यहाँ पे अपना एड्रेस लिखेंगे और यहाँ पे जो आपको ईमेल एड्रेस, मोबाइल नंबर लिख के गेट कोड पे क्लिक करेंगे तो ईमेल और मोबाइल दोनों पे ओटीपी जाता है। कैप्चा को फिल करके रजिस्ट्रेशन करेंगे और आगे की और भी सारी प्रोसेस है जो कि तीन चार स्टेप में फॉर्म को फिलअप करनी है। लास्ट में आपको जो है पेमेंट करना होता है, उसके बाद से फोटो सिग्नेचर अपलोड करनी होती है। तो ये सारी इन्फॉर्मेशन जो है आपको फिल करना है, इस तरह से आपको फॉर्म को फिलअप करना है, जो कि BPSC में जो लोग आवेदन करना चाहते हैं इस तरह से आवेदन कर सकते हैं। यहाँ पे फ्रेंड्स आपको नोटिफिकेशन डाउनलोड करना है तो आप जो है इस वेबसाइट से आपको जो है फुल नोटिफिकेशन पे क्लिक करके जो है आप यहाँ से नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। अब यहाँ पे जो आप देख सकते हैं आ, सारी इन्फॉर्मेशन बताई गई है कि यहाँ पे कौन-कौन आवेदन कर सकता है। और यहाँ पे देखिए ये भी हिंदी में बताया गया है क्योंकि ये बिहार की वैकेंसी है, काफ़ी सिंपल और हिंदी लैंग्वेज में जो यहाँ पे लिखा गया है। यहाँ पे पात्रता देखिए बताया गया है, उसके बाद से यहाँ पे कितने पोस्ट हैं और कहाँ-कहाँ से क्वेश्चन पूछे जाएंगे ये यहाँ पे जो है बताया गया है। निबंधन, व्याकरण, वाक्य संक्षिप्त, ये सब जो है क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे। जो अलग-अलग परीक्षा है, जैसे मान लीजिए मुख्य परीक्षा में सामान्य अध्ययन से जो है क्वेश्चन पूछे जाएंगे, बिहार कला का इतिहास, कला परंपरा, तो ये सारी चीज़ें को आपको ध्यान देना है और यहीं से जो आपको पढ़ना है ताकि आप जो है इजी वे में एग्जाम को क्रैक कर पाए। यहाँ पे आपको जो है Syllabus भी मिल जाएगा, हर प्रकार की इंफॉर्मेशन यहाँ पे आपको मिल जाएगी, कितना आरक्षण है, कौन-कौन आवेदन कर सकता है, ये सारी इन्फॉर्मेशन आप जो है हिंदी में यहाँ से पढ़ सकते हैं। तो ये फ्रेंड्स तीन जो है मेजर वैकेंसी है फरवरी 2021 का। आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में बताइएगा, और अगर आपको किसी के ऊपर dedicated special step by step video चाहिए तो आप कमेंट सेक्शन में बताइएगा, मैं जो पार्टिकुलर फॉर्म फिलअप करके जो है दिखा दूंगा किस प्रकार से आपको फॉर्म को फिलअप करना है। I hope friends आप समझ गए होंगे किस प्रकार की वैकेंसी है। अगर आप एलिजिबल हैं तो इनमें से कोई सा भी आप आवेदन जरूर करिए और इस वैकेंसी को जरूर आप फॉर्म फिलअप करिए और अच्छे से तैयारी करते रहिए। मिलते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में, हमें दीजिए इजाजत और देखते रहिए DS helping forever. Thank you for watching. जय हिंद।